मस्कार दोस्तों स्वागत है आप सभी का मिस्टर फोन हिंदी में मेरा नाम है पौरुश और इस वीडियो में हम करने वाले हैं इन दोनों फोन्स का कमपारिजन ये है नार्जो 20 और ये है रेडवी 9 प्राइम इन दोनों फोन्स के individual reviews आपको हमारे चैनल पर मिल जाएंगे इस वीडियो में हम आपको बताएंगे इन दोनों में से कौन सा फोन आपके लिए बहतर है तो इस वीडियो को इंट तक जरूर देखें and if you are new to this channel then consider subscribing by hitting the red subscribe button उसके बगल में जो bell icon है उसके जरूर टैप कर दें ता आपको मिलती है दोनों ही phones में लेकिन यहाँ पर जो texture है दोनों phones में उसमें थोड़ा सा difference है थोड़ा नहीं in fact काफी difference है जो Redmi 9 Prime का texture है that is concentric circle design and जो Realme Narzo 20 में texture है वो है victory design यानि की V-shape का आपको यहाँ पर design देखने को मिलता है और यहाँ पर दोस्तों इन phones के weight और thickness में भी फ 20 में आपको 6000 mAh की battery मलती है इसलिए इस phone का जो weight है that is around 208 grams और इस phone की जो thickness है वो है 9.8 mm तो यहाँ पर definitely Redmi 9 Prime थोड़ा सा पतला और हलका है compared to the Narzo 20 and single-handed usage के लिए भी यह phone थोड़ा सा better है क्योंकि यह पतला design आपको मिल रहा है so it becomes a little more ergonomic and it becomes a little more comfortable to use with single hand otherwise looks के मामले में तो यार बहुत confusion है कि भाई मैं कौन सा choose करूँ हा मैं एक चीज़ जरूर कह सकता हूँ कि मुझे Redmi 9 Prime का यह black color काफी पसंद आया Narzo 20 का यह जो blue color है यह मुझे उतना पसंद नहीं आया शायद आपको camera में silver दिख रहा हो लेकिन यह है blue color silver variant अलग है इस phone का तो color तो मुझे यहाँ पे Redmi 9 Prime का पसंद आया लेकिन design texture आपको कौन सा अच्छा लगता है यह मुझे comments में जरूर बता है और दोस्तों अगर बात करें physical overview की तो दोनों ही phones में नीचे की तरफ आपको type-c charging port, headphone jack और mono speaker grill देखने को मिल जाती है लेकिन Redmi 9 Prime में ऊपर की तरफ IR blaster भी दिया गया है which is not present on the Narzo 20 औ और इसके अलावा दोनों ही phones में पीछे की तरफ आपको fingerprint sensor मिल रहे है, Realme Narzo 20 में आपको triple camera setup मिलता है लेकिन Redmi 9 Prime में आपको quad camera setup मिल रहा है इसलिए जो camera array है उसका जो placement है जो design है वो भी different है, square module मिलता है आपको on the Narzo 20 जबकि एक vertical pill shaped module आपको मिलता है on the Redmi 9 Prime तो यह यहाँ पर difference ह इसके अलावा तो weight और thickness में जो फर्क है वो हमने बताई दिया और हाँ दोनों ही phones में आपको triple SIM card slot मिल जाता है for storage expansion और in fact दोनों ही phones में EMMC 5.1 storage है, so यह भी एक similarity ही है, अब चलिए बढ़ते हैं आगे displays की तरफ और यहाँ पे तो undoubtedly Redmi 9 Prime is the better choice क्योंकि आपको Redmi 9 Prime पे full HD plus display मिल र नर्जो 20 में आपको HD plus display मिल रहा है, हम expect कर रहे थे full HD display लेकिन यहाँ पे अभी भी company HD plus display दे रही है, एक चीज में आपसे कहूंगा कि नर्जो 20 की जो sunlight legibility है, वो better है compared to the Redmi 9 Prime, लेकिन क्योंकि आपको यह full HD plus display मिल रहा है, इसलिए content viewing experience आपका Redmi 9 Prime पर बहतर होने वाला है, so I would go for the Redmi 9 Prime, ऐसा नहीं है कि sunlight legibility बिलकुली खराब है, ठीक ठाक है, I agree कुछ situations में display नहीं दिखाई देती, और नर्जो 20 की display की sunlight legibility better है, बट resolution यहाँ पर आपको better मिल रहा है, Redmi 9 Prime पर इसलिए I will go with the Redmi 9 Prime, अब दोस्तों बात कर लेते हैं, यहाँ पर performance के बारे में, दोनों ही phones में आप आपको MediaTek के processors मिलते हैं, लेकिन Narzo 20 में आपको मिल रहा है MediaTek Helio G85 और Redmi 9 Prime में आपको मिल रहा है G80, benchmarks के terms में यहाँ पर कितना difference है, यह हम आपको दिखा देते हैं, इस वक्त आपके screen पर benchmarks मौझूद है, Antutu में आप देख सकते हैं कि जो Narzo 20 है वो better है, आगे है Redmi 9 Prime से, लेकि तो यार, honestly, regular usage में आपको कोई भी फरक नहीं पता चलेगा, दोनों ही phones बहुत बढ़िया तरीके से काम करते हैं, किसी भी तरह का lag आपको नहीं मिलेगा दोनों phones में, दोनों ही phones में आपको 4GB RAM वाले variant मिलते हैं, हाँ, जो हमारे पास Redmi 9 Prime का variant है, उसमें 128GB storage है, और जो Narzo 20 का ह हमारे पास variant है, उसमें 64GB storage है, इस phone का 128GB variant भी आता है, और Redmi 9 Prime में भी आपको 464 का variant मिल जाएगा, लेकिन जो price difference है, वो जादा है, जिसके बारे में हम video के end में बात करेंगे, जब हम verdict पे आएंगे, तो खेर, regular day-to-day usage में कोई difference नहीं है, और in fact, gaming में भी कोई difference नहीं है, दोनो इस devices, आपको heating issues भी जादे देखने को नहीं मिलेंगे, तो यह अच्छी बात है, अब दोस्तो एक और फर्क है इन दोनों phones में, और वो है software का, Realme Narzo 20 में आपको मिलता है, Realme UI with Android 10, और Redmi 9 Prime में आपको मिलता है, MiUI 11 with Android 10, और obviously यहाँ पे तो खेर, पूछना ही नहीं है, just like display के ल मिल रहा है, which is close to stock Android, so yes, when it comes to software, we will choose the Narzo 20, अब दोस्तों यहाँ पर बात कर लेते हैं, audio quality के बारे में, तो माना की इन दोनों phones में, आपको mono speaker setup मिल रहा है, लेकिन जो Redmi 9 Prime का speaker है, that is a little more louder, और थोड़ा सा ambient effect जादा अच्छा आता है, Redmi 9 Prime के speaker से, मैं आपको एक quick audio test सुना देता ह आपको idea लग जाएगा, क्योंकि आपको जादा loud और clear output मिल रहा है on the Redmi 9 Prime, और wireless audio performance के लिए भी यहाँ पर मैं Redmi 9 Prime को ही choose करूँगा, वैसे दोनों ही phones में आपको dual 4G, dual VULT का support मिल जाता है, दोनों ही phones Wi-Fi calling के साथ आता है, dual Wi-Fi calling के साथ, दोनों ही phones में call recorder का feature है, दोनों ही phones में native video calling का support है, लेकिन जब आप Redmi 9 Prime में call recorder on करेंगे, तब अगली party को ये नहीं आवाज आएगी कि the call recording is being switched on, लेकिन जब आप Narzo 20 से call recording करेंगे, तब आपको वो IVR notification सुनाई देगा, तो please keep this in mind, अब दोस्तों बढ़ते हैं हम cameras की तरफ, तो यहाँ पर quad और triple camera के बीच की लडाई है, 48MP का triple camera setup है, Narzo 20 पर और 13MP का quad camera setup है on the Redmi 9 Prime, front में दोनों phones में 8MP का आपको selfie camera मिल रहा है, एक difference में आपको बता जाता हूँ, Redmi 9 Prime में आप 1080p 30fps पर ही shoot कर सकते हैं, जबकि Narzo 20 में आप 1080p 60fps पर shoot कर पाएंगे, now let's move to the camera comparison, दोस्तों daylight shots की बात करें, तो center में 100% zoom करने के बाद आप देख सकते हैं कि Redmi 9 Prime म आप देख सकते हैं कि balconies पर जो railings हैं, वो जादा clearly दिखाई दे रही है on the Redmi 9 Prime, लेकिन जो building का color है, वो Narzo 20 पर बिल्कुल accurately capture हुआ है, जबकि Redmi 9 Prime ने building के corner को brownish कर दिया है, यहाँ trees की तरफ देखें तो यहाँ पर भी आप देख सकते हैं कि Redmi 9 Prime पर details बेटर निकल कर आती हैं, लेकिन Narzo 20 पर आपको 48MP mode पर shoot करने का option भी मिलता है, बट still zoom करने के बाद हमें कुछ खास difference देखने को नहीं मिला, ultra wide shots की बात करें तो दोनों ही phones में 8MP का shooter है, details दोनों ही image में कुछ खास नहीं है, once again true to source colors आपको मिलेंगे on the Narzo 20, लेकिन यहाँ पर dynamic range Redmi 9 Prime पर better है, because the sky looks clearer in the Redmi 9 Prime's image, close ups की बात करें तो इस पहले comparison में आप देख सकते हैं कि दोनों ही photos अच्छी नहीं है, Redmi 9 Prime वाली image में flower का red color बिल्कुल blotch हो गया है, इसलिए focus होने के बाद भी आपको एक pleasing result नहीं मिलता, Narzo 20 की बात करें तो जैसा हमने review में भी कहा था कि flowers की images click करते वक्त focusing का issue आता है, the same goes for this picture, plus यहाँ पर जो flower है वो pink color का capture हुआ है, which is not true to source, second comparison में हम better conclusion निकाल सकते हैं, zoom करने के बाद आप देखेंगे कि जो spring coil है, उसकी details Narzo 20 पर better निकल कर आई हैं, और in fact stand पर जो rust है वो भी बहुत clear है on the Narzo 20, rim पर जो alphabets लिखे हैं पीछे की तरफ वो भी बहुत sharply capture हुए ह on the Narzo 20, Redmi 9 Prime ने wall के color को pick करके यहाँ पूरी image को yellow बना दिया है, which is definitely not true to source, macro photos के लिए दोस्तों आप comments में बताएं कि आपको कौन सी image better लग रही है, मेरे इसाब से Redmi 9 Prime is a better choice क्योंकि जो petals का texture है, वो इस camera ने अच्छे से capture किया है और petals की definition भी थोड़ी सी better है on the Redmi 9 Prime's image, लेकिन यह यहाँ पर indoor shots के लिए हम choose करेंगे Narzo 20 को because of accurate color reproduction and better details, zoom करने के बाद आप यह difference notice कर पाएंगे, low light के लिए guys बहुत easy है बताना कि Narzo 20 में आपको better images मिलती है और इस phone पर आपको night mode का भी option मिल जाता है, but अगर आप night mode off करके pictures क्लिक करेंगे, then you will get less contrasty images, अब दोस्तों बढ़ते हैं selfies की तरफ तो यहाँ पर इस पहले comparison में हम देख सकते हैं कि sharpness और details दोनों image में almost same है, लेकिन Narzo 20 ने मेरे face के color को pink कर दिया है और Redmi 9 Prime ने बिलकुल accurate facial tone को capture किया है, बोके selfies के लिए भी हम Redmi 9 Prime को choose करेंगे, once again facial tone accurate है और मेरे face के left side पर आप देख सकते हैं कि मेरी beard को Narzo 20 ने Redmi 9 Prime वाली image में ऐसा नहीं हुआ और bottom right में आप देख सकते हैं कि Narzo 20 ने मेरे हाथ को blur कर दिया है, जबकि Redmi 9 Prime ने उसे include करने के बाद bokeh effect को apply किया है, low light selfies दोनों phones पर कुछ खास नहीं है, लेकिन इन दोनों में से Narzo 20 की selfie better है because of better exposure, दोस्तों हम shoot कर रहे है, 1080p 30fps on the Narzo 20, और comments मे पर बताईए, video quality, audio quality, stabilization के बारे में, what are your thoughts, let me know in the comments, मैं pan कर देता हूँ, dynamic range का idea लग जाएगा आपको, बोस्तों हम शूट कर रहे है, 1080p 30fps on the Redmi 9 Prime, video quality, audio quality के बारे में आपका क्या कहना है, stabilization के बारे में आपका क्या कहना है, यह मैं comments में जरूर बताईए, and मैं pan कर देता हूँ एक बार, dynamic range का आपको आइड लग जाएगा, guys we are shooting from the selfie cameras of the Redmi 9 Prime and the Narzo 20, Narzo 20, let me know in the comments, what do you think about the video quality, audio quality, stabilization, dynamic range, panning में अगर आपको कोई jitter दिख रहा है, तो आप मुझे बताईए, comments में, and दोस्तों, finally, battery life की बारी आ गई है, तो 6000 mH की battery है Narzo 20 में, 5000 mH की battery है Redmi 9 Prime में, तो definitely आपको पताईए, कौन सा phone आपको ज़्यादा better battery life देगा, it is going to be the Narzo 20, आराम से आपको दो दिन का backup मिल जाएगा at regular usage, और यहां Redmi 9 Prime पे आपको देड़ दिन का backup मिल जाएगा on regular usage, लेकिन charging की अगर मैं बात करूँ, तो यहां Redmi 9 Prime में box के अंदर आपको type C charger मिल रहा है 10 watt का, और आपको 18 watt का charger separately purchase करना होगा, लेकिन Narzo 20 में आपको 18 watt का type C charger in the box मिल रहा है, और अगर charging time की बात करूँ, तो हमने अपने review में भी कहा था कि लगभग 3 घंटे लग रहे हैं इस phone को full charge होने में, हम expect कर रहे थे कि यार यह phone 2 घंटे में full charge हो जाएगा, लेकिन ऐसा नहीं हुआ, Redmi 9 Prime की बात करें, तो सवा 2 घंटे लगते हैं इस phone को full charge होने के लिए, तो यहाँ पर दोस्तों बहुत ही clear cut मामला है, जादा कुछ सोचने की जरूवत नहीं है, अगर आपको full HD plus display चाहिए, अगर आपको यहाँ पर better audio performance चाहिए, और अगर आपको यह quad camera module जादा पसंद है, अगर आपको macro photos जादा click करने का shock है, और अगर आपको better selfies चाहिए, तो आप जा सकते हैं, Redmi 9 Prime के साथ, लेकिन अगर आपको better charging चाहिए, जैसे कि अगर 18 watt का charger in the box चाहिए, better battery life चाहिए, और यहाँ पर आपको better rare camera चाहिए, 48 megapixel का camera आप use करना चाहते हैं, and if you like this design, then you can go with the Realme Narzo 20, और हाँ, जाने से पहले मैं आपको एक चीज़ बता दूँ, इन दोनों ही phones में 5 GHz Wi-Fi का support आपको मिल जाएगा, तो उसकी आपको चिंता करने ही ज़रूरत नहीं है, anyways, अब आपकी बारी आ गई है, comments में बताने की, कि इन दोनों में से कौन सा phone आप करेंगे, let us know in the comments down below, अगर आपको एक वीडियो पसंद आई है, तो इसे जरूर लाइक करें, Realme के फैन है, तो लाइक कर दीजे वीडियो को, और Xiaomi Redmi के फैन है, तो comment करके बता दो यार कि कौन सा phone पर्चस करोगे, खेर, मतलब मेरा मतलब है, dislike मत करना, try to not dislike the video, anyways, that was it, कैसी झाल